हेलो एवरीवन तो आप लोग देख सकते हैं मैंने आलू अथी ये कद्दू का, लौकी का यानी लौकी का मैं मीठा बनाई हूँ। तो गाइस इस तरह से एक बार आप ज़रूर बना के देखिए, बहुत टेस्टी लगती है। न इसमें मावा की ज़रूरत है, न खोआ की, कुछ भी इसमें नहीं चाहिए और न ही दूध की इसमें ज़रूरत है। तो बहुत अच्छी रेसिपी बनी है। तो आप लोग अगर फास्टिंग करते हैं तो ये बना कर रखिए, स्टोर एक दो दिन तक चलेगा। तो इसे आप बना कर रखते हैं तो ये फास्टिंग में आप लोग खा सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं इसमें ज़्यादा कुछ नहीं लगता है। तो यहाँ पे मैं ये दो तीन चम्मच के लगभग मैं घी डाली हूँ और कद्दू को इस तरह से कट कर लेनी है। आप लोग देख सकते हैं जैसे हम लोग सब्जी बनाते हैं उस तरह से कट कर लेनी है और इसे कट करके एक एक इंच के अंतराल में और इसे ढक ढक के कुछ देर भूंजना है भूनना है जब तक का इसका पानी ना सूख जाए। ज़्यादा नहीं पर आधा से ज़्यादा सूख जानी चाहिए इसका पानी। और गाइस बहुत टेस्टी लगती है, एक बार ज़रूर इसे बनाकर देखें और कमेंट बॉक्स में बताएँ। तो देखिए यहाँ पे मैं डाल दी हूँ, आधा बहुत बड़ी लौकी थी तो मैं आधा इसे बनाई हूँ। तो देख सकते हैं आप लोग, अगर आप लोग को कुछ नहीं डालनी है तो ये कद्दू पाग इसमें खाली चीनी डाल दीजिए और कुछ मत डालिए और इलायची पाउडर डाल दीजिए, ये भी अच्छा लगेगा, इसका मैं भी रेसिपी डालूँगी। तो ये मैं कद्दू का पाग नहीं, मैं एक नई रेसिपी बना रही हूँ। तो इसमें मैं दूध का पाउडर डाल रही हूँ, जो मिल्क पाउडर आती है तो उसे मैं डाल रही हूँ। और मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स डालूँगी तो वो भी मैं आप लोग को दिखाती हूँ। यहाँ पे देखिए मैं मिल्क डाल दी हूँ, मिल्क पाउडर, और इसे मैं चलाती हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे मिल्क पाउडर मैं डाली हूँ और इसे बहुत सुखाना है, अभी बाकी है तो इसे मैं सुखाऊंगी। अभी इसे मैं ये जो गैस का फ्लेम है मैं तेज़ अभी कर दी हूँ, क्योंकि इसे तेज़ पे ही मैं पका रही थी। लास्ट में मैं धीमी करूँगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं, और मैं कुछ इसमें डालने वाली हूँ ड्राई फ्रूट्स, वो भी मैं दिखाती हूँ। तो मैं इलायची पाउडर यहाँ पे डाल रही हूँ और <clears throat> मैं इसमें बादाम डालूँगी, थोड़ी सी इसे रोस्ट कर दूँगी बादाम को, बड़ा वाला और छोटा वाला बादाम जो होती है। तो मैं दोनों को रोस्ट करके इसमें देखिए मैं चीनी डाल दी हूँ, चीनी डाल रही हूँ, देख सकते हैं आप लोग, मीठा होने तक, ज़्यादा नहीं, स्वाद अनुसार डालिए, आप लोग कैसा मीठा खाते हैं। तो अगर इसे आप ऐसे भी रख सकते हैं, मतलब कद्दू को जैसे भी बनाइए आप, बहुत टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं फिर से ढक दी हूँ, फिर इसे मैं निकाली हूँ। तो इसमें मैं जो बोली थी आपको बड़ा वाला या छोटा वाला रोगन बादाम और जो ये मूंगफली का बादाम बोलते हैं, दोनों को मैं रोस्ट की थी, थोड़ी सी मैं तल दी थी और तल के मैं डाली, क्योंकि इसमें भूंजाता नहीं अच्छे से, तो इसलिए मैं उसे भूंज के ही डाली हूँ कि कच्चापन नहीं लगे, ऐसे बादाम का स्वाद आ जाता कच्चा कच्चा, तो मैं इसे रोस्ट करके डाल दी हूँ।
देख सकते हैं आप लोग। गाइस बहुत ही टेस्टी लगती है इसमें। अगर खोआ नहीं है तो ये डाल के आप लोग बनाइएगा तो खोआ का स्वाद ही भूल जाइएगा, खोआ का कोई असर नहीं दिखेगा। तो देखिए यहाँ पे मेरा ये जो मीठा है कद्दू का वो रेडी है। तो गाइज़ ये फास्टिंग में तो बहुत ही अच्छी चीज़ है, आप लोग बना के रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं फास्टिंग के लिए ही बनाई हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं। और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि रेसिपी आप लोग को कैसी लगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरी कद्दू का। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तो तब तक के लिए बाय बाय।